अस्सलाम वालेकुम साथियों, बहुत रोज़ हुए आपको Fruit Orchard ki Sair नहीं करवाई है, तो सर्दियों का आखिर है समझें, और मौसम जो है वो बदलने लगे हैं। अभी देखते ही देखते धूप जो है उसने पीली पड़ जाना है। तो बहुत ही हसीन, बहुत ही खूबसूरत शामें, शफक भरी और पिलाहट फैलाती हुई, बहुत ही गोल्डन सा सन होता है इस वक्त का, जबकि सूरज जो है वो ढल रहा होता है। तो दिखाते हैं अभी आपको। सुबह भी हम चाह रहे थे कि हम आपको सैर करा दें, हम निकले थे, हमने वहाँ जो वेजिटेबल्स ऊपर लगा रखी हैं उनको फिल्म किया। तो उस वक्त सूरज जो है वो बहुत तेज़ होता है, उस वक्त जो है सैर कराना काफ़ी मुश्किल होता है। तो ये हमारा पाउंड, और दूसरे एंड से शुरू करते हैं ताकि उस तरफ से आपको सारा कुछ जो है सही तौर पर दिखाई दे सके। तो ये अमरूद का पौधा सबसे पहले, और इसके ऊपर जो बेल चढ़ी हुई है या पौधा चढ़ा हुआ है वो पीले फूलों वाला है। तो इसके बहुत ही खूबसूरत फूल होते हैं। यही वजह है कि हमने मालियों को ये उतारने नहीं दिया। बहुत प्यारा भरा होता है ये, जिस पे फलियां लगी हुई हैं फूलों से। और आम, हमने आपको बताया कि आमों को बूर आने लगा है। हालांकि अभी काफ़ी सर्दी है, अभी पाँच टेम्परेचर रात को हो जाता है, पाँच डिग्री तक। और ये देखें बूर, देखा आप बस नज़रें उठाकर यूँ ऊपर देखें और आपको लगेगा कि आप कराची में हैं। फिर आप भूल जाएंगे कि आपके पाँव किस ज़मीन पर हैं। तो बचपन याद आता है और एक अटैचमेंट होती है उस जगह से जहां आप पैदा हुए हों, जहां आप पले बढ़े हों। और हमें तो ऐसा लगता है कि इंसान कभी भी उस जगह को भुला नहीं पाता है, हमेशा हर जगह उसे ही तलाश करता है जहाँ के वो पैदा हुआ होता है, जिन गलियों में वो खेला होता है, जिन दुकानों से वो लॉली ख़रीद के खाया करता है। तो वो जो यादें हैं वो कभी भी इंसान का पीछा नहीं छोड़ती। हमें लगता है कि इंसान की ज़िंदगी की बुनियाद जो है वो वही दौर होता है। तो अभी तो हम बेफिक्री से आपको घुमा सकेंगे, सैर करा सकेंगे। जैसे ही एक बहुत गर्म दिन आया और बरसात पड़ी तो बस समझें कि सांप जो हैं उन्होंने निकलना शुरू कर देना है। निकल तो वो अभी भी रहे हैं। बहू बता रही थी कि जो स्नेक कैचर्स हैं काफ़ी उनकी तस्वीर वगैरह जो हैं आती रहती हैं कि यहाँ से पकड़ा, वहाँ से पकड़ा, ख़ासकर हमारे इलाके में निकलते हैं। लेकिन ये है कि हम उन पेजेस को लाइक नहीं करते <laughs> इसलिए कि फिर हम डरेंगे, हम हमारी वो बेफिक्री जो है वो चली जाएगी। तो हर आहट, हर सरसराहट जो है वो अपने अंदर एक खौफ रखती है। आप ये देखें, देखा है आपने, ये क्रेस्टीज़ जो हैं ये यहाँ पर ऐश करके गए हैं। तो फल माल्टा बेटी ने निकाला था जूस पूरा जग भर के, इतना मज़ेदार, और उसने नमक और काली मिर्च डाल के फिर सबको दिया, बहुत मज़ा आया पी के। तो आज भी वो सोच रही थी, लेकिन ज़िंदगी ऐसी हो गई है कि घर में लगे हुए फल का जूस निकालने का वक्त नहीं मिल पाता है, बहुत ही भाग दौड़। तो अभी हम गए वेजी गार्डन में, हमने वहाँ पर सब्जियाँ लगाई हैं, देखा तो सोनी मियाँ जो हैं वो टैप बंद कराए हुए थे, तो कल शाम को उनको बेचारों को पानी नहीं मिला। शुक्र है कि हम हाथ से भी होश से पानी उनको दे आए थे, लेकिन फिर भी। तो ये देखें, ये साहिब जो है ना, ये देखें भागे भागे जो ये आए हैं, नज़र आए, इन्होंने खाने हैं ये माल्टे। और ये चढ़ते हैं दरख्त पे बीच में से, ए दूसरे साहिब आए, ए ये देखें दम साथ के। तो ये जो है असल में इनकी दुनिया है जिसमें हम मदाखलत कर रहे हैं, तो मालिक ये हैं <laughs> हम तो मेहमान हैं। तो ये यहाँ पर आते हैं, दरख्तों में चढ़ते हैं और ये जो गिरा गुरा फल है इतने शौक से नहीं ये उसको खाएंगे। और ये जितनी दूर इस वक्त दिखाई दे रहे हैं ये इतनी दूर है नहीं, कोई आठ कदम दूर होंगे ये हमसे। देख रहे हैं आप कितना यम्मी यम्मी फल जो है खा रहे हैं, छीलेंगे। और ये जो आवाज़ आ रही है ये पाइड करवोंग की है। कौवे की तरह का जानवर है, लेकिन ज़रा पतला लंबा खूबसूरत है कौवे की निस्बत, और थोड़ा सा टेल के नीचे से भी सफ़ेद है और थोड़ा बहुत उसमें सफ़ेदी जो दिखाई देती है, लेकिन ओवरऑल पूरा जो है पतला लंबा लंबी चोंच वाला स्मार्ट सा बर्ड है, खूबसूरत कोयल और कौवे के बीच का, जो कि गाने गाता है। तो ये हमारे इलाकों में पहले नहीं होता था, ये ऊपर जहाँ फ्रेज़र आइलैंड वगैरह है वहाँ हुआ करता था। तो जब हम वहाँ जाया करते थे सैर करने के लिए, तो ज़ाहिर है कोविड की वजह से तो हमारी सारी सैरें जो हैं वो बंद ही हो गई हैं, लेकिन पहले तो हम आ, कोई वीकेंड ऐसा नहीं था कि हम घर रहते। फिर यह है कि अम्मी की अब उम्र हो गई और उनका निकलना मुश्किल, उनको ले जाना मुश्किल, फिर कोविड के दिनों में ऐसे कहीं लू वगैरह यूज़ करना पड़े तो उससे भी डर लगता है। और बच्चे हैं छोटे छोटे, कभी एक के बेबी आने वाला, कभी दूसरे के बेबी आने वाला, तो हम तो बिल्कुल ही निकल ही नहीं पाए हैं, तो घर के ही होके रह गए हैं। और वक्त जो है वो लगता है कि बीता जाता है और हम सैरों से महरूम हैं। <laughs> तो पहले तो हम बहुत ही घूमा फिरा करते थे, अब जो है बिल्कुल ही नहीं जाते। तो जब जाया करते थे हम सुबह जब उठते थे होटल में तो हमें पाइड करवोंग की आवाज़ जो है वो आ रही होती थी। तो अब के दिनों में जैसे अब आके हमें हैरत होती है कि ये यहाँ पर भी पाया जाता है, यहाँ भी है। तो ये देखें इसने, तो ये जिस टैंक के ऊपर ये बैठे हुए हैं ये वो सिस्टम है जो पानी को प्योरीफाई करता है, जो घर में वॉशिंग्स का और हमारे नहाने धोने का पानी है वो सारा इसमें आता है, प्योरीफाई होता है और दरख्तों को फिर ये स्प्रे मिलता है इस पानी का। इसने माल्टा खाना है तो छीलते हैं और खाते हैं। ये खुशबू उठी हुई है बहुत यहाँ इनके छीलने की वजह से। तो आगे चलते हैं, इससे पहले कि सूरज जो है वो नीचे जाए। देखें बिल्कुल ज़रा सा ऊपर रह गया और इसने नीचे चले जाना है जल्द ही। ज़्यादा हम अब आजकल फलों के लगाने पर फोकस नहीं करते कि और दरख्त लगाएं, क्योंकि हमें अंदाज़ा हुआ है कि इनकी मेंटेनेंस भी काफ़ी भारी है और हर वक्त इनकी देख रख जो है वो करनी पड़ती है। तो ऐसा नहीं है कि आपने लगा दिया और आप भूल गए। तो ये देखें, ये मिसल टो जो है ये उग रहा है, इसको उगने नहीं देना हमने यहाँ। इसकी जड़ जो है ये देखें आ रही है नीचे, देखा आपने। लेके आएंगे क्लिपर, देखा कितनी मजबूती से इसने पकड़ा हुआ है। इस हाथ से, राइट हैंड से कोशिश करते हैं, लेकर आएंगे कोई प्रॉपर चीज़, उससे हम इसको उतारेंगे। तो ये शाखों पे उगता है और वो देखें ऊपर एक और उगा हुआ है, उसको भी हमने खींच कर नीचे करना है। तो हमने इनको उगने नहीं देना, ये पौधे को जो है कमज़ोर कर देते हैं। ये सारा काला हो रहा है आम का पेड़, इसको स्प्रेज जो है वो करता है माली। ये और किस्म का आम है, आपको बूर देखकर अंदाज़ा हो ही रहा होगा। और इसमें एक महक है, इंतहा की महक है, और वो महक वो है कि जो बीज को अट्रैक्ट करेगी, जो इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करेगी कि सारी शहद की मक्खियाँ और दूसरे जो इंसेक्ट्स हैं वो इस पर आएंगे और इसको पॉलिनेट करेंगे। वरना यह है कि इसके फूल कभी भी फल में ना बदलें, तो इनका पॉलिनेट होना बहुत ज़रूरी है, जो कि इनको बीज किया करती हैं। और इन दिनों में जैसा कि हर बरस ही हम आपको बताते हैं कि बरसातें जो हैं वो ठहरती हैं, सांस लेती हैं थोड़ा, इसलिए कि ये पौधे पॉलिनेट हो जाएं। तो अल्लाह ताला का एक निज़ाम है कि पीछे काफ़ी बारिशें हुई, इन्होंने जान पकड़ ली और फिर ये भूखे रहेंगे, प्यासे रहेंगे। अब इनको कुछ भी समझो कि पीने को नहीं मिलेगा। अगर इस वक्त में बरसातें पड़ जाएं तो पेड़ों पर फल ना पड़े, इसलिए कि वो पॉलिनेट नहीं होगा, क्योंकि मक्खियाँ वगैरह और बीज वगैरह जो हैं वो उड़ नहीं सकेंगी। तो ये बरसातें इस वक्त इसलिए ठहरेंगी और एक ख़ास किस्म का नेक्टर जो है वो रिलीज़ करेंगे ये जो बूर हैं, ये जो फूल हैं, और उससे फिर वो अट्रैक्ट होंगी, आएंगी, इनके ऊपर बैठेंगी एक जगह से दूसरी, दूसरी जगह से तीसरी, और यूँ फिर ये फूल जो हैं ये फल में बदलेंगे। तो ये बेरी शुक्र है कि माली ने काट दी और साफ़ सुथरी हो गई जगह, और इसके अराउंड जो है अब हम घास काट सका करेंगे। तो हमें तो यकीन माने कि हॉल उठता है घास काटने से, इतनी बॉडी दुख जाती है घास काटने से। और ये जो इतना खूबसूरत सा आपको बागीचा दिखाई देता है, यहाँ पर चलना या यहाँ पर घास काटना कोई ऐसा आसान नहीं है, मुश्किल है, मेहनत तलब काम है कि वो ज़ाहिर है उस पर झटके पड़ते हैं बैठकर, और किसी और को हम दे भी नहीं सकते। अब जो माली आजकल काम कर रहा है हमारे यहाँ, हमने सोचा था कि हम उसको सिखाएंगे ये मोवर जो है यूज़ करना, तो उस दिन हमने उसको कहा कि गैराज में जो रैक रखा है जिस पर हमारे टूल्स रखे हुए हैं, वो ज़रा टाइडी कर दे रैक, ताकि उसमें थोड़ी सी जगह बन जाए। तो उसने किया, और साथ फिर उसने उस मशीन का भी मुआयना किया जिसको कि हम कह रहे थे कि हम उसको थोड़ा थोड़ा चलाना सिखाएंगे। तो देख दुख के जब जाने लगा तो हमने उसको कहा कि नेक्स्ट टाइम जब तुम आओगे तो हम तुमको थोड़ा बहुत ये चलाना सिखाएंगे। तो कहने लगा कि वो तो एक बीस्ट है, तो मैं आहिस्ता आहिस्ता शुरू करूँगा। तो हमें उस वक्त फिर अंदाज़ा हुआ कि इसको पता लगा है कि वो कितनी बड़ी मशीन है, कितनी भारी मशीन है, और मुमकिन है कि इस माली को वो देना सेफ़ ना हो। तो ज़ाहिर है वो धान पान सा है माली और उम्र रसीदा है, कोई यंग लैड हो तो चलो जल्दी से वो सीख लेगा, लेकिन थोड़ा सा देने लगे इंसान को, ऐसे इंसान को ध्यान करना चाहिए कि कहीं उस बेचारे को चोट ही ना लग जाए, ज़ख्मी ही ना हो जाए, क्योंकि वो बहुत बड़ी मशीन है और है भी ज़ीरो टर्न की कि एकदम से ही मुड़ जाती है। फिर यहाँ काटना भी ये नहीं है कि आपने सीधा सीधा काट लिया, जैसे अगर उधर काटना है तो that's fine कि आप उस तरफ से साफ साफ जगह में काट लें, लेकिन यहाँ पर बहुत मुश्किल है क्योंकि सारी तरफ ये जो घास है ये पेड़ों को घेरा डालते हुए है, तो मोड़ना पड़ता है। और फिर एक दरख्त से दूसरे दरख्त पर स्पाइडर्स जो हैं उन्होंने तार खींची होती है, जाला बुना होता है। तो जब आप घास काट रहे होते हैं <laughs> और आप तेज़ी से उन दरख्तों के दरमियान से गुजरते हैं तो सारा जाला और स्पाइडर्स जो हैं वो आपके फेस पर आ जाते हैं, तो आप समझें कि स्पाइडर का एक तरह से शिकार हो जाते हैं। तो डर जाता है इंसान जो आदी ना हो, तो इस वजह से हमें थोड़ा सा हुआ कि हम उसको नहीं देंगे। ये देखें शाहतूत, देखा कितना खूबसूरत पेड़, काट काट के इसको हमने शेप किया हुआ है। देखें हर तरफ आपको शाखें जो हैं कटी हुई दिखाई देंगी, हर तरफ से हमने काटा हुआ है, शेप दिया हुआ है। यहाँ से छोटा सा था, जब से हम इसको शेप दे रहे हैं तो हम इसको बिल्कुल इस शेप में चाहते थे जिसमें कि ये है। और ये जो शाखें आपको ऊपर दिखाई दे रही हैं, जब इनको फल पड़ेगा, इनमें पत्ते निकलेंगे तो ये ज़मीन को छुएंगी, इतना ये ऊंचा है। हालांकि हमारे सर से भी अच्छा खासा ये ऊंचा है, लेकिन वज़न हो जाता है फिर इसमें काफ़ी ज़्यादा। फिर भी हमने इतना कर दिया है कि हम कहीं ना कहीं से जगह ढूंढ कर तो इसके नीचे मशीन ले आते हैं। और फिर इस तरह से अंदर से बाहर को काटना जो है वो आसान है, लेकिन बाहर से अंदर को काटना ये होता है कि कहीं आपको ही कोई ब्रांच जो है वो पोक ना कर दे। इस तरह से फिर ज़रा ध्यान करना पड़ता है। ज़ाहिर है कि शार्प होती हैं ब्रांचेस, टूटे तो आपको कहीं चुभ ही जाए तो ख़तरनाक काम है, ऐसा आसान नहीं है ये घास घूस काटना और इस प्रॉपर्टी की मेंटेनेंस जो है वो इजी नहीं है। और ये देखें यहाँ पर कैंगरू भी थे, हम उधर जब वेजी गार्डन में काम कर रहे थे तो ये ना हो कि वो हमें देखकर एकदम डर जाएं और हम पर ही हमला आवर हो जाएं। तो वो वाला जो है वो आम है, ये भी आम है और ये संतरा है, और इन दोनों आमों के बीच में भी वो संतरा लगा हुआ है। और ये देखें एक और आम, ये सारी वैरायटीज़ जो आपको इस लाइन में दिखाई दे रही हैं वो ये और ये सारी मुख्तलिफ हैं, बिल्कुल अलग अलग शक्ल के, अलग अलग जायके के, खुशबू के आम हैं। और इसका बूर भी देख लें, डिफरेंट तरह का है। और ये रहा, देखा हम कैंगरू का बता रहे थे, तो यहीं मौजूद हैं। हम आराम आराम से चलते हैं एक तरफ को, तो दो चार थे जब हम उधर गार्डन में, वेजी गार्डन में काम कर रहे थे। और ये वाला जो है ये आम और है, बिल्कुल एक और नस्ल है आम की और किस्म का आम है। सिट्रस माशाल्लाह से बहुत खुश, और बिल्कुल देखें आप उस शेप का हो गया। ये इतना घना, इतना बड़ा सारा दरख्त था कि ये काटना हमारे लिए मुश्किल था। <laughs> अल्लाह।